हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है MK Academy में। मैं बोल रहा हूँ महेश सिंह और आज हम आपको पढ़ाने जा रहे हैं Reasoning के अंदर मैथमेटिकल ऑपरेशन, यानी हिंदी में बोले तो गणितीय सक्रिय। यानी गणितीय सक्रिय में आज हमें क्या देखना है मेरे प्यारे दोस्तों, हमें जैसे कि कुछ सवालें आते हैं कि उन्हों के चिन्ह के बदले कहता है कि प्लस की जगह अगर माइनस होता या माइनस की जगह प्लस होता, मल्टीप्लाई की जगह तुम्हारा डिवाइड होता और डिवाइड की जगह मल्टीप्लाई होता, तो उस तरीके के हम क्वेश्चन आज आपको कराने जा रहे हैं। उन्हें बोलते हैं मैथमेटिकल ऑपरेशन, ठीक है, यानी गणितीय सक्रिय। ओके दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल MK Academy को सब्सक्राइब करें, बेल दबाएं नई नोटिफिकेशन पाने के लिए। ओके, तो चलते हैं बिना देर करते हुए कुछ समझते हैं और घबराए नहीं, शेयर करते रहें वीडियो को। सबसे पहले इसमें आता है कि बोर्ड मास। बोर्ड मास में हमें क्या करना है मेरे प्यारे बच्चों, जो भी हमारे ये क्वेश्चन हमारे जो सॉल्व होते हैं वो बोर्ड मास के हिसाब से ही शुरू होते हैं। तो सबसे पहले हमारे बोर्ड मास की फुल फॉर्म क्या है कि ब्रैकेट, जो भी हमारे ब्रैकेट होगा, स्मॉल ब्रैकेट, सेमी कॉलम ब्रैकेट इस तरीके का, फिर मझला ब्रैकेट यानी बड़ा वाला ब्रैकेट, ये तीन ब्रैकेट होते हैं। तो ब्रैकेट, फिर उसके बाद आता है ऑफ, फिर डिवाइस, डिवाइस यानी भाग के बाद फिर मल्टीप्लाई करेंगे, मल्टीप्लाई के बाद फिर जोड़ेंगे, फिर जोड़ने के बाद हम माइनस करेंगे। इस तरीके से हमारा बोर्ड मास कंप्लीट होता है मेरे प्यारे दोस्तों। जो भी उसमें क्वेश्चन आते हैं कि हाँ प्लस की जगह माइनस करना है या माइनस की जगह प्लस, मल्टीप्लाई करनी है, डिवाइड करनी है, तो वो हमें यानी बोर्ड मास का जो नियम है तो उसी के हिसाब से करनी है। अगर सबसे पहले भाग किया जाता है बोर्ड मास में डिवाइड, सबसे पहले क्या करा जाता है मेरे प्यारे बच्चों, डिवाइड करा जाता है बोर्ड मास के अंदर। अगर वो ब्रैकेट के अंदर दिया होगा तो पहले ब्रैकेट खुलेगा, फिर ऑफ वाला होगा, ठीक है, फिर उसके बाद डिवाइड होगा। मगर इसमें क्या है, कोई ब्रैकेट तो होते नहीं है मैथमेटिकल ऑपरेशन में, सीधे हमारे क्या है डिवाइड से स्टार्ट होते हैं। तो हम डिवाइड से स्टार्ट करते हैं और आपके सब्सक्रिप्शन पर ख़त्म हो जाते हैं। ओके, देरी ना करते हुए क्वेश्चन करते हैं तो और आपको क्वेश्चन के साथ साथ समझाते चलेंगे। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा, ठीक है। तो चलते हैं। क्वेश्चन हमारा ये है कि यदि प्लस के स्था-, प्लस का अर्थ, मैं लाइन किसी तरह, यदि प्लस का अर्थ मल्टीप्लाई, माइनस का अर्थ डिवाइड और डिवाइड यानी मल्टीप्लाई के साथ डिवाइड हो, तो इन्होंने इक्वेशन दे रखी है फाइव प्लस फोर माइनस अठारह गुणा तीन, यानी इसको अब हमें चेंज करना है मेरे प्यारे दोस्तों। प्लस हमारा प्लस की जगह पे क्या होना चाहिए था, मल्टीप्लाई कर दिया। माइनस की जगह पे क्या होना चाहिए था, प्लस होना चाहिए था, प्लस कर दिया। और गुणा की जगह पे क्या होना चाहिए था, डिवाइड होना चाहिए था, चेंज कर दिया। ठीक है, तो सबसे पहले अभी मैंने आपको बताया था तब बोर्ड मास के अंदर क्या होता है, तो सबसे पहले हमें क्या करना है, डिवाइड करना है। तो तीन से डिवाइड करेंगे अठारह का तो कितना आ जाएगा, सिक्स आ जाएगा। ठीक है, तीन छिंग अठारह प्लस फिर करते हैं मल्टीप्लाई, मल्टीप्लाई में हमारा कितना है, पाँच चौक बीस, बीस आ गया। ओके, अब इनको ऐड कर देंगे तो कितना हो जाएगा, छब्बीस, ट्वेंटी सिक्स। तो यही हमारा आंसर होगा मेरे प्यारे दोस्तों। तो हमारा कौन सा ऑप्शन, ए ऑप्शन हमारा बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। आई समझ में बात आगे भाई। सबसे पहले हमने ये इक्वेशन उतारी जो हमारी इक्वेशन इन्होंने दे रखी है, ठीक है, इसको हमने चेंज कर दिया क्वेश्चन के अकॉर्डिंग। प्लस की जगह हमने मल्टीप्लाई, ठीक है, और माइनस की जगह प्लस और यानी मल्टीप्लाई की जगह यहाँ हमने डिवाइड रख दिया। ठीक है, तो सबसे पहले क्या है मेरे प्यारे बच्चों, डिवाइड होता है तो हमने डिवाइड कर दिया। फिर उसके बाद मल्टीप्लाई होती है तो मल्टीप्लाई कर दी। फिर आपका प्लस होगा तो प्लस हमने कर दिया तो ट्वेंटी सिक्स आ गया, छब्बीस, तो हमारा छब्बीस आंसर हो गया। ओके दोस्तों, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, घबराए ना। हाँ दोस्तों, इस पर कह रखा है कि निम्नलिखित समीकरण को संतुलित करने के लिए मल्टीप्लाई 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 आपको जो मल्टीप्लाई चिन्ह की स्थान पर स्थापित करने स्थापित करने के लिए गणितीय चिन्हों को सही क्रम व सही चुनिए। ऑप्शन दे रखे हैं चारों, इस ऑप्शन में हमें ये देखना है कि कौन सा हमारा इसके अनुसार फिट हो रहा है। ठीक है, तो सबसे पहले ए ऑप्शन लिखते हैं, जो भी यहाँ ये मल्टीप्लाई के चिन्ह दे रखे हैं, स्टार जहाँ भी दे रखा है तो इस स्टार की जगह हम ये रख कर देखते हैं। ए ऑप्शन रख के देखते हैं तो ए हमारा कितना, ए आठ गुणा आठ डिवाइड वन प्लस सेवन, ठीक है, और बराबर में is equal to आठ। हमें क्या है, कहने का मतलब एट लाना है, तो हम वन से कर सकते हैं भाग तो आठ ही आएगा, ठीक, और गुणा आठ तो मल्टीप्लाई करेंगे इसकी तो ये कितना हो गया चौंसठ और सात कितना हो गया ये इकहत्तर हो गया, इकहत्तर इज इक्वल टू एट है। सही बैठ रहा है, नहीं बैठ रहा, तो इसका मतलब ए ऑप्शन हमारा नहीं होगा, ए ऑप्शन हमारा नहीं होगा। अब हम ऑप्शन बी लेते हैं, ठीक है। बी, बी में क्या कह रहा है, eight plus eight divide one और मल्टीप्लाई सेवन, ठीक है, इसमें is equal to eight, eight पर देख रहा है तो हमारा कितना हो गया, यहाँ एट ही हो गया, वन डिवाइड करेंगे फिर ये सेवन मल्टीप्लाई प्लस एट, तो ये कितना हो गया आठ सत्ते छप्पन प्लस आठ कितना हो गया इज इक्वल टू एट के बराबर बैठ रहा है, ये नहीं बैठ रहा, इससे ज़्यादा बैठ रहा है, तो हमारा ऑप्शन बी भी नहीं होगा। ठीक है प्यारे दोस्तों, ना तो ए है ना ही बी है। अब सी ऑप्शन लेके चलते हैं, eight divide eight multiply seven, नहीं वन है, मल्टीप्लाई वन और प्लस सेवन और is equal to eight, eight one जा एट, वन आ गया, भाग कर आए, ठीक है, multiply one plus one is equal to eight, एक की एक में मल्टीप्लाई होगी एक प्लस सेवन प्लस एट, सात और एक आठ इज इक्वल टू आठ, दोनों क्या is equal to is equal to आ गए, तो हमारा ऑप्शन सी हो जाएगा। हमें ऑप्शन यानी डी की निकालने की जरूरत नहीं, अगर ये ऑप्शन हमारा ए में होता तो हमें वही निशान लगा देना था कि हाँ ये ऑप्शन हमारा है। ओके, तो इसलिए अब हमारा ए भी नहीं था, बी भी नहीं था, तो सी बैठा है, तो डी निकालने की कोई ज़रूरत ही नहीं है भाई। जिस पे हमारा अगर बी पे भी आंसर आ जाता तो बी पे हम ओके कर देते, ए पे आता तो ए पे छोड़ देते। अब हमारा सी पे आया तो हमें सी तक करना पड़ा, अगर डी तक आए तो डी तक करना पड़ेगा। ठीक है, जहाँ भी आपका आंसर आ जाए वहीं आपको छोड़ देना है। ठीक है, इस तरीके से वो इज इक्वल टू में बराबर आ गया ये चिन्ह रख के। ओके, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन ये है कि निम्नलिखित समीकरणों को संतुलित करने के लिए हमें यानी स्टार चिन्ह की जगह पर स्थापित करने के लिए गणितीय चिन्ह का सही क्रम क्या होगा। तो इसमें भी हमें क्या है कि बेटे इसी तरीके से करना है और कौन सा हमारा सही होगा वो देखते हैं। ओके, तो हम नीचे से लेके चलते हैं या ऊपर से कहीं ए करते हैं, six divide by four ठीक है, minus twelve is equal to twelve, ठीक है। इनको क्या है हम करेंगे तो चार एकम चार और पॉइंट लगा के इतना आ जाएगा, ये डेढ़ भाग कर देंगे, माइनस ट्वेल्व और इज इक्वल टू ट्वेल्व। अगर इसे माइनस ट्वेल्व करते हैं, ठीक है, तो ये आ जाएगा हमारा कितना, दस point five is equal to twelve. तो ये हमारा ये नहीं बैठ रहा, तो इसलिए ए ऑप्शन हमारा क्या है, गलत हो गया मेरे प्यारे दोस्तों, गलत हो गया। अब हमें क्या है, ऑप्शन डी लेके चलते हैं, six multiply four minus twelve, ठीक, और इज इक्वल टू में ट्वेल्व। तो छः चौक चौबीस माइनस बारह इज इक्वल टू बारह, चौबीस में से बारह जाएंगे तो बारह इज इक्वल टू बारह। तो हमारा ऑप्शन कौन सा हो गया, चौथा हमारा सही हो गया। अब बोलोगे कि सर आपने ए के बाद ही डी क्यों लिया? बेटा ए के बाद इज इक्वल टू यहाँ था और इज इक्वल टू यहाँ था, बाद में डिवाइड दे रखा तो पहले मैंने is equal to is equal to वाले करके देख ली। कुछ सेंस अपने दिमाग से भी आप यूज कर सकते हो, ऐसा नहीं है कि सारा फोकस आप टीचर पे देखें। आप एक ग्रेजुएशन या इंटरमीडिएट स्टूडेंट हैं तो कुछ तो आपको करना पड़ेगा। ओके दोस्तों, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। इसमें क्या कह रहा है कि यदि प्लस का अर्थ भाग हो, प्लस का अर्थ भाग हो और माइनस का अर्थ गुणा और गुणा का अर्थ माइनस और भाग का अर्थ प्लस हो, तो क्या करते हैं मेरे प्यारे बच्चों, ये इक्वेशन दे रखी है, सीधे सीधे आपको क्या इसमें रख देनी है, सीधे सीधे क्या है आपको रख देनी है और आपका क्वेश्चन हल। ठीक, थर्टी फाइव ये कह रहा कि प्लस के स्थान पर क्या हो, डिवाइड हो, प्लस के स्थान पर क्या हो, डिवाइड हो। ठीक है, प्लस के स्थान पर क्या हो, डिवाइड हो। ठीक है, डिवाइड हो तो प्लस के स्थान पर हमने रख दिया भाई डिवाइड सेवन, माइनस के स्थान पर क्या हो, गुणा, और डिवाइड के स्थान पर क्या हो, प्लस, और मल्टीप्लाई के स्थान पर क्या हो, माइनस, तो क्या होगा। ठीक है, इसको करते हैं तो ये कितना हो जाएगा, सात पच्चे पैंतीस, पाँच आ गया। अब पाँच की गुणा पाँच में करेंगे, ठीक, अब प्लस पाँच की गुणा पाँच में करेंगे, फिर प्लस पाँच और माइनस छः, ये कितना हो गया, पच्चीस प्लस पाँच और माइनस छः।
तो ये कितना हो गया, तीस माइनस छः कितना हो गया, चौबीस, कितना आ गया, चौबीस आ गया मेरे प्यारे बच्चे। ठीक है, पहले डिवाइड, फिर मल्टीप्लाई, फिर प्लस, फिर माइनस, इस तरीके से करोगे तो हमारा आंसर ठीक हो जाएगा। अगर आपने पहले प्लस कर दिया फिर माइनस कर दिया तो क्वेश्चन आपका गलत हो जाएगा। ओके, बोर्ड मास के अकॉर्डिंग हमें ये क्वेश्चन करने हैं, बिना बोर्ड मास के अकॉर्डिंग नहीं करने, नहीं तो हमारे क्वेश्चन क्या है मेरे प्यारे बच्चे, गलत हो जाएंगे। ठीक है, अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है तो लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों में, और हमारा टेलीग्राम नंबर हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ आ जाके आप पीडीएफ भी देख सकते हैं जीएस की और मैथमेटिक्स की और वीडियो के लिंक सब उसमें हमारे टेलीग्राम ग्रुप में पड़े हुए हैं, ज्वाइन करें, हाई लिख के भेज दें, मैं खुद आपको अपने ग्रुप में ज्वाइन करूंगा MK Academy में। ठीक है, तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। यदि P का अर्थ प्लस, Q का मल्टीप्लाई, R का भाग और S का माइनस है, तो जो ये इक्वेशन दे रखी है इसको पुट करना है। ठीक है, रख दीजिए। 44, Q का अर्थ क्या है, मल्टीप्लाई, 9, R का अर्थ क्या है, डिवाइड, कितना, 12, S का अर्थ क्या है, माइनस सिक्स, Q का अर्थ क्या है, मल्टीप्लाई 4, P का अर्थ क्या है, प्लस सोलह। इस तरीके से हमने ये इक्वेशन रख दी और यहाँ देखना है कि हमारा क्या आना है। तो हमें क्या करना है, चौवालीस मल्टीप्लाई चौवालीस मल्टीप्लाई नाइन और इसको चेंज कर लिया वन इंटू ट्वेल्व में मल्टीप्लाई को। ठीक है, छः चौक चौबीस, छः चौक चौबीस हो गया ये, और प्लस हमारा सोलह, क्योंकि ये हमने क्या है इसको चेंज कर दिया तो मल्टीप्लाई कर सकते हैं। ठीक है मेरे प्यारे दोस्तों, अब क्या है, इसको काट सकते हो आप, इसको काट सकते हो ना, काट सकते हैं भाई, दो से काटोगे, दो से काट लो। ठीक है, तो हमारा कितना आ गया ये तैंतीस माइनस चौबीस प्लस सोलह। ठीक, फिर ये हमारा कितना हो गया, प्लस प्लस करिए तो ये हो गया फोर्टी नाइन माइनस चौबीस is equal to कितना आ गया, कितना आ गया ये आ गया हमारा पच्चीस, पच्चीस है हमारा कहीं ऑप्शन में, तो पच्चीस हमारा ये बिल्कुल करेक्ट आंसर हो गया। आप कहोगे सर ये देखो तीन तिया नौ और तीन चौक बारह, ठीक, और चार से काटेंगे इसको, चार एकम चार, चार एकम चार, और इस ग्यारह की मल्टीप्लाई तीन हो जाएगी तो तैंतीस आ जाएगी, ग्यारह तिया तैंतीस, ठीक है। आ गया समझ में? लाइक करते रहिए, अगर लाइक करोगे तो आप मैं समझ जाऊंगा कि हाँ आपको समझ में आ गया। ओके, तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, ना देरी करते हुए। अब हमारा इसमें यह है कि कुछ समीकरणों के एक विशेष प्राणी के आधार पर हल किए गए उसी आधार को अनुतारित समीकरण का सही उत्तर ज्ञात करें। कैसा करना है, इस तरीके के क्वेश्चन आ जाते हैं मेरे प्यारे दोस्तों, बिल्कुल भी ना घबराएं। जैसे कि इसका हमें अंतर देख रहा है, इसमें देखिए कि फाइव माइनस फोर यानी चार माइनस फोर इकसठ, चार माइनस तीन सैंतीस, तीन माइनस दो उन्नीस, तो नौ माइनस एट बराबर क्या होगा। हमें इसको ज्ञात करना है, कहने का मतलब सीधा सीधा यही है। ओके, करिए, क्या आता है इसका आंसर बताइए जल्दी कमेंट बॉक्स में हमें। हाँ, टाइम स्टार्ट टाइम आउट, चलो करते हैं। फाइव का स्क्वायर कितना होता है मेरे प्यारे दोस्तों, इनके क्या स्क्वायर करिए, स्क्वायर तो आते होंगे। फाइव का स्क्वायर कितना होता है, पच्चीस, पच्चीस, और इसका कितना होता है, चार चौक सोलह। देखो इससे कुछ आ रहा है, वन, तीन और एक चार और एक तीन और एक चार, इकतालीस, नहीं आ रहा, ठीक है। जब नहीं आ रहा तो इनका क्यू कर लीजिए। क्यू मैंने आपको बताया था वीडियो में Reasoning की, जब मैंने वीडियो कराई थी शुरू की, तो उसमें मैंने बताया था मेरे प्यारे बच्चों कि स्क्वायर और क्यू कम से कम आपको स्क्वायर तो थर्टी तक याद होने चाहिए और क्यू आपको ट्वेंटी तक याद होने बहुत ही कंपलसरी हैं। ओके, कोई बात नहीं, करके बता देता हूँ, याद करते रहना। फाइव का होता है एक सौ पच्चीस माइनस और चार का होता है चौंसठ, इसमें से इसको माइनस करेंगे तो हमारा कितना जाएगा, सिक्सटी बना जाएगा, वही तो सही बैठ गया। ऐसे इसमें चार चौक सोलह, सोलह चौक चौंसठ और माइनस तीन तिया नौ तिया सत्ताईस, सैंतीस, ये भी सही बैठ गया। यानी क्यू करके माइनस हो रहे हैं, क्यू करके माइनस हो रहे हैं, तो इस तरीके से हमें करना है। नाइन का स्क्वायर करो और एट का, नाइन का स्क्वायर होता है सात सौ उनतीस और एट का होता है आपका पाँच सौ बारह। इसको माइनस करेंगे तो नौ में से दो गए तो सात, और एक में से दो में से गया एक, और सात में से पाँच गए दो, तो दो सौ सत्रह हमारा क्या है, दो सौ सत्रह आंसर आएगा। ठीक है, इसमें मैंने ऑप्शन इसलिए नहीं लिखे क्योंकि ऑप्शन के जगह पे मैंने ये लिख दिया, क्योंकि हमें <coughs> क्या है कि इसको देखना है, तो चौथे का ऑप्शन तो यानी हमारा रखने की कोई ज़रूरत ही नहीं है, अपने आप ही आपका आंसर बैठ जाएगा। ओके दोस्तों, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें दोस्तों में, मेरे प्यारे दोस्तों लाइक करते रहें, कुछ तो कुछ मेहनत का फल मिलना चाहिए कि हाँ हमें एक लाइक मिलेगी तो मन खुश हो जाता है, आगे वीडियो बनाने का मन करता है, नहीं तो यूट्यूबर तो है ही। कुछ समीकरणों में एक विशेष प्रणाली के आधार पर हल कीजिए, उसी प्रकार से संतुलित समीकरणों का सही क्रम लिखिए। अभी जो हमने पीछे कराया मेरे प्यारे बच्चों, उसी से होगा सेम। करना कैसे है, आपको सिर्फ ये देखना है कि ये हमारा आया कैसे है। मैंने बोला था कि आपको क्यू और आंसर सब याद होने चाहिए, ठीक है, क्यू और आंसर हमें याद होने चाहिए तो हमारा आ जाएगा। ठीक है मेरे प्यारे दोस्तों, करते कैसे हैं ये देखिए, इसको हम माइनस करते हैं इसमें से तो हमारा पैंतीस बैठता है, नाइन में से फोर गया तो फाइव, ठीक, एट में से टू गया सिक्स, नहीं ये तो हम उल्टे कर रहे हैं <laughs> इसमें क्या है चौदह, इधर हो गया चौदह में से फाइव गए तो कितने बचेंगे, चौदह में से नाइन गए तो फाइव, ठीक, <coughs> इधर बचा वन, इधर ले ले ग्यारह तो तीन आ गया भाई। ठीक है, अब उसके बाद देखते हैं इसमें से यहाँ हमारा क्या है, ये ये हमारा ज़्यादा बैठ रही है, ये हमारी यहाँ ज़्यादा बैठ रही है, ये हमारी यहाँ ज़्यादा, ये यहाँ ज़्यादा, तो इस तरीके से ये नहीं हो पाएगा मेरे प्यारे दोस्तों। हमें सबसे पहले ये देखना है कि ये किसी के क्यू या स्क्वायर तो नहीं है। ठीक है भाई, ये किसी का स्क्वायर थोड़ी है, है स्क्वायर है जी, ये अठारह का स्क्वायर है मेरे प्यारे बच्चों, प्लस ये हमारा सत्रह का है, तो अठारह और सत्रह कितने होते हैं, पैंतीस होते हैं। ये हमारा इक्कीस का स्क्वायर है और ये हमारा बाईस का स्क्वायर है, तो ये कितने हो गए, फोर्टी थ्री हो गए। ये सही बैठ रहे हैं, छः सौ पच्चीस, पच्चीस का होता है और चार सौ बीस का होता है, तो कितना हो गया, पैंतालीस हो गया, ये भी सही बैठ गया। अब दो सौ पैंसठ और सात सौ उनतीस देखने हैं हमें, ठीक है भाई। दो सौ दो सौ पैंसठ होता है हमारा सोलह का और सात सौ उनतीस होता है हमारा सत्ताईस का। तो इनको ऐड करेंगे तो कितना आ जाएगा, फोर्टी थ्री आ जाएगा मेरे प्यारे दोस्तों। कितना आ जाएगा, फोर्टी थ्री आ जाएगा। तो इसी तरीके से हमें क्या है कि ये सारे क्वेश्चन करने थे, यानी देखने थे कि ये हमारे क्यू तो नहीं है, स्क्वायर तो नहीं है, या मल्टीप्लाई तो नहीं हो रही, या डिवाइड नहीं हो रही। इसमें भी हम बोर्ड मास्क का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। तो क्यू देख लिया तो इसके हिसाब से हमारा ये हो गया मेरे प्यारे दोस्तों। ओके, तो दोस्तों ये थी हमारी आज की वीडियो। और अगर आप हमारे चैनल पर नए थे या नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल दबाइए नई नोटिफिकेशन पाने के लिए, हमारे टेलीग्राम नंबर से जुड़ने के लिए तो हमारे नंबर को नोट कर लिए seven six eight three triple zero चार सौ सोलह, ठीक है। व्हाट्सअप नंबर और टेलीग्राम नंबर ये एक ही है। इस पर अगर आपको कोई भी कमी लगती है क्वेश्चन में या आपको कोई नया क्वेश्चन मिलता है तो इस नंबर पे हमें क्वेश्चन भेज के आप आंसर उसका मालूम कर सकते हैं, तो आपको तुरंत आपको मिलेगा आंसर। ओके दोस्तों, तो आज के लिए इतना ही। Thank you.